पश्चमंगाल में जमातियों ने आतंक मचा रखा है उन पर चल रही कारवाई के बावजूद वे भारत छोड़कर भागने में लगतार कामियाब होते जा रहे हैं अब सवाल यह है कि ऐसा मुम्किन कैसे हो पा रहा है क्योंकि ममता पेनर जी जमातियों की हरकते नजर अंदास कर रही है लेकिन उनका ये खेल ज्यादा दिनों तक चलने वाला नहीं था इसी कड़ी में अब पश्चमंगाल के राजपाल जगदीब धनकर ने ममता पर आरोप लगाया है कि केंड़ सरकार की तरफ से लुकाउट नोटिस जारी होने के बावजूद ममता सरकार तब्लीकी जमात के बांगलादेशी सदस्यों की हरकतों को नजर अंदास कर रही है जिसकी वज़ह से बांगलादेशी जमाती भारत छोड़ कर अपने देश भागने में सफल हो पा रहे हैं देखते हैं ये रिपोर्ट जहां एक तरफ पूरे देश में लोगों को ये नसीहत दी जा रही है कि जो जहां है वो वही रही ताकि कोरोना के बढ़ते केसिस पर लगाम लगाई जा सके लेकिन पश्चम मंगाल में तो मानो किंड सरकार के हरा देश का उलंगन किया जा रहा है जमाती अपने खर भाग खड़े होने में सफल होते जा रहे हैं और ममता बनर जी चुपी सादे बैटी है इसी मुद्दे को उठाते हुए पश्चम मंगाल के राज़िपाल जगदीब धंकर ने राज़िकी मुख्यमंतरी ममता बनर जी पर तबली की जमात मामले में गेर जमेदार होने का आरोप लगाया है राज़िपाल ने ममता बनर जी पर तबली की जमात के विदेशी सदस्यों की तरफ आख मुनने का आरोप लगाया है उनका कहना है कि केंड सरकार की तरफ से लुकाउट नोटिस जारी होने के बावजूद ममता सरकार तब्लीकी जमात के बांगलादेशी सदस्तियों के हरकतों को नजर अंदास कर रही है इसकी वजह से बंगलादेशी जमाती भारत छोड़कर अपने देश भागने में सफल हो पा रहे है धनकर ने ये भी बताया कि हाल ही में रिपोर्ट मिली थी तब कुछ दिनों पहले सीमा पर इमिग्रेशन ब्यूरो में 19 तबली की जमातियों को बंगलादेश जाने के तौरान सीमा पर रोक दिया गया और हिरासत में ले लिया गया था दरसल बंगलादेशे नागरे कोलकाता के न्यू टाउन में मदिनात उल हुजास के कोरंटाइम सेंटर में थे उन्हें बस द्वारा बंगलादेश भेजा जा रहा था बंगलादेश के लिए प्रस्थान करने के लिए हरी दासपूर पहुचने पर पाया गया कि उनके खिलाफ लुकाउट नोटिस जारी था इन जमातियों को दिल्ली के क्राइम ब्रांच के डीसीपी ने आफिस में पेश होने का आदेश दिया था लेकिन खुद को बचाने के लिए जमाति चुपके से बंगलादेश भागने की फिराक में थे मगर इससे पहले कि वो बस लेकर बंगलादेश के लिए रवाना हो पाते उन्हें रोक कर हिरासत में ले लिया गया लेकिन ममता की सरकार की ओर से ये एक बहुत बड़ी चूप थी विदेशी तबले की जमात के सदस्यों ने भारत के वीजा नियमों की धज्या उड़ाई ही थी जिसे लेकर उन पर कारवाई भी की जा रही है साथ ही ममता बनर जी भी बस चुनाव के लिए अपनी गंदी राजनीती को अंजाम देने में लगी है उन्हें बंगाल की जनता से कोई सरुकार नहीं है उनकी अध्यक्षता में पश्चम बंगाल में अब तक जो कुछ भी हुआ उसे देखते हुए भी धनकर ने ममता सरकार पर केंदे सरकार द्वारा जारी किये गए दिशाने देशों का पालन नहीं करने और लॉकडाउन को भी सही तरीके से लागू नहीं करने का आरोप लगाया है और ममता बनर जी है कि लगतार खुद पर लगे आरोपो को खारिच करती जा रही है एक तरफ ममता बनर जी ने जमातियों की हरकत पर चुप पिसाद रखी है और दूसरी और अपने राज्ये के लोगों को मरने के लिए छोड़ दिया है अब जब ममता को लगने लगा है कि इन सब का असर आगामी चुनाफ पर होने वाला है तो उन्होंने फिर से एक बार नया पैत्रा आजमा कर कोरोना के बढ़ते केसिस के मद्दे नजर खुद को लाचार बता दिया और कहा कि ये मेरे हाथ में नहीं रह गया अब मुझे कुछ नहीं करना है आप अपने बगल में कोरोना के साथ सो सकते हो इसे अपना तकिया बनाए मुझे माफ करे ममता बेनरजी ने जमातियों के मुद्दे पर अपनी आँखे बंद कर रखी है इसलिए ही लोकाउट नोटिस जारी किये जाने के बावजूद भी बांगलादेशी जमात सदस्य जांच की निर्धारित प्रक्रिया का पालन किये बिना हरीदासपुर चेक पोस्ट के माध्यम से भारत छोड़ने की कोशिश में लगे है जो की बाकई चुन्ता जनक है इसी तरह की खबरे में आपके लिए लाती रहूँगी तब तक के लिए बने रहे हैं हमारे साथ अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करे हमारे चानल को सब्सक्राइब करे और हाँ बेल आइकन दबाना ना भूले ताकि आप तक हमारे वीडियो अक नोटिफिकेशन पहुचती रहे आप अपना सुधाब हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं हमारे साथ चुर्णने के लिए शुक्रिया